Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे वर्कशीट फोर के क्वेश्चंस को, और इसके पहले के वीडियो लेसन में ना हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है इसके पहले के सारे वर्कशीट को। आ, वो सारे वीडियो लेसन का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप तो फिर आप आई बटन को भी क्लिक कीजिए, वहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। ओके, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन कहता है find the square root of the following numbers by the long division method. Long division method से हमको क्या करना है ना, इसका स्क्वायर रूट निकालना है। ओके, और इसके पहले हम लोग देख लिए थे प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड को, तो आइए इसको हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास फर्स्ट नंबर है नाइन एट ज़ीरो वन। ओके, इसका हमको क्या निकालना है, स्क्वायर रूट निकालना है। कौन सा मेथड, तो लॉन्ग डिवीजन मेथड से। तो अभी हम क्या करेंगे ना, हम अभी इसका पहले यहाँ पे लेते एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, चलिए कर लिए। अब हमको क्या करना है, पेयरिंग करना है। तो पेयरिंग हमको करना है यूनिट डिजिट से, यानी राइट साइड से। तो यहाँ से हम पेयरिंग कर लिए, ये देखिए हमारा कितना हो गया, टू पेयर हो गया। ओके, अब हम क्या करेंगे ना, जस्ट हम यहाँ पे आ, एक और इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। चलिए ठीक है, अब हमको एक ऐसा नंबर चूज करना है जिसका स्क्वायर 98 के बराबर हो या 98 से छोटा हो। तो ये नंबर हमारे पास आता है 9। चूँकि 9 को हम 9 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमको क्या मिल जाता है, 81। ओके, तो ये हमारा आ गया। अब इसको हम यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। तो 8 माइनस वन हमको क्या मिल गया यहाँ पे, 7, और यहाँ पे 9 माइनस एट क्या मिल गया हमको, 1। ठीक है, अब देखिए ये जो हमने पेयरिंग किया हुआ है ना, ये दोनों पेयर एक साथ वापस नीचे आ जाएंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, अब हमारे पास क्या करना पड़ेगा, हमने किससे डिवाइड किया था, 9 से, तो 9 को हम यहाँ पे ऐड करेंगे। तो 9 और 9 हमको ऐड होके क्या देगा ना, 18 देगा। तो 18 नोट कर लिए, क्लियर। अब देखिए आगे हमको क्या करना पड़ेगा, एक ऐसा नंबर यहाँ पे पुट करना है जिसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, ये जो नंबर बनेगा उससे, और वो किसके इक्वल हो जाना चाहिए, इसके इक्वल या उससे छोटा होना चाहिए। तो अभी हम यहाँ पे एक नंबर पुट कर लेते हैं 9। ठीक है, अब 9 पुट कर लिए तो यहाँ पे हमारे पास कुछ इस तरह का हो गया है 189। ओके, अब 189 को हम 9 से ही मल्टीप्लाई करेंगे। अब हमको ये क्या मिलता है, ये देखिएगा। तो यहाँ पे हमको मिल जाता है 1701। हम इसको यहाँ पे 9 से पुट किए तो 9 यहाँ पे भी हम पुट करेंगे। ओके, तो हमारे पास ये आ गया वन सेवन ज़ीरो वन। अब हम माइनस कर लेते हैं, क्या मिल जाता है? जीरो। जीरो मिल गया तो हमको अब स्टॉप कर देना है डिवीजन, अब आगे हमको डिवाइड नहीं करना है। तो हम लोग क्या लिखेंगे, देयरफॉर स्क्वायर रूट, किसका स्क्वायर रूट, nine eight zero one. ये किसके इक्वल आ गया, ये हमारा जो यहाँ पे आ गया ना कोशिएंट, ये देखिए 99। तो हमारा आंसर यहाँ पर क्या आ गया, ये आंसर आ जाता है 99। तो ये कुछ है डिवीजन मेथड। ओके, ये आप प्रैक्टिस करेंगे तभी आप इसमें और ज़्यादा अच्छे से कर पाएंगे। तो आइए हम और भी प्रैक्टिस कर लेते हैं। हमारे पास है six five six one, okay, हमको इसका निकालना है। तो जस्ट हम यहाँ पे ले लेते हैं एक लाइन और इसको हम पेयरिंग कर लेते हैं राइट साइड से। चलिए अभी हम क्या करेंगे ना, आ, हमको एक ऐसा नंबर लेना है जिसका स्क्वायर 65 के बराबर या 65 से छोटा हो। तो यहाँ पे हमारा जो नंबर आएगा वो हमारा होगा 8। ओके, आप देखिए 8 को 8 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा क्या आएगा, 64। ओके, चलिए हम यहाँ पे माइनस कर लेते हैं तो हमको 1 मिल जाता है और ये जो पेयरिंग किया है ये दोनों पेयर एक साथ नीचे आएंगे तो हमको यहाँ पे क्या मिलेगा, 61 नीचे ले लिए। चलिए कितना से हमने किया था, 8 से, तो 8 से किए तो हम 8 यहाँ को प्लस कर लेंगे तो 8 प्लस 8 हमको क्या मिल जाता है यहाँ पर, 16। तो हम यहाँ 16 नोट कर लिए। अब हमको यहाँ पे एक नंबर ऐसा रखना है जिसको हम मल्टीप्लाई करेंगे उस नंबर से तो हमको क्या मिलना चाहिए, 161 या इससे छोटा मिलना चाहिए। ओके, तो यहाँ पर ऑब्वियस है कि हम लोग 1 ही पुट करेंगे, तो 1 पुट करेंगे तो क्या हमको मिल जाएगा, 161। चूँकि हमने 1 पुट किया है तो इसको हम 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको ये क्या मिलेगा, 161। तो चूँकि 1 पुट किए तो 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 1 हमको यहाँ पे पुट करना पड़ेगा, तो हमारे पास ये आ जाता है 161। ओके, इसको हम माइनस कर लेते हैं तो हमको क्या मिलता है यहाँ पे, 0। यहाँ पे माइनस का साइन आप लगाएंगे। ओके, हर जगह हम माइनस कर रहे हैं तो ये माइनस का साइन आप मत भूलें, यहाँ पे माइनस रहेगा। ओके, चलिए तो हमको क्या मिल गया, 0। तो अभी हमारा रिजल्ट आ जाता है, हमारा आंसर क्या हो जाता है, देयरफॉर हम लिखेंगे हाँ स्क्वायर रूट किसका, 6561, ये हमारा हो गया 81 के इक्वल। ओके, तो 81 हमारा आंसर हो गया। ठीक है, हमने समझ लिया। चलिए और भी क्वेश्चंस को हम लोग प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो हमको यहाँ पे पेयरिंग करना पड़ेगा, तो हम यहाँ पे पेयरिंग करते हैं राइट साइड से। ओके, ये आप ध्यान रखिएगा। पेयरिंग हो गया है, दो दो डिजिट का। अब हम क्या करेंगे, हमारे पास जो पहला पेयर है वो है थर्टी नाइन, तो ऐसा नंबर चूज करेंगे जिसका स्क्वायर थर्टी नाइन से कम हो या थर्टी नाइन के बराबर हो। तो यहाँ पे हमारा जो नंबर आता है वो है हमारे पास सिक्स। ओके, सिक्स का हम स्क्वायर करते हैं तो हमको क्या मिलता है थर्टी सिक्स। तो सिक्स को हम सिक्स से मल्टीप्लाई कर लिए तो हमको क्या मिल गया थर्टी सिक्स। ओके, चलिए अब हम यहाँ पे माइनस करते हैं तो माइनस करने से हमको क्या मिल जाता है यहाँ पे थ्री, तो हम यहाँ पे थ्री पुट कर लिए। ओके, अब ये जो दोनों पेयर है वो एक साथ नीचे आ जाएगा, ये जीरो और सिक्स एक साथ नीचे आ जाएगा। ओके, अभी हमको क्या हो गया, नेक्स्ट हम यहाँ सिक्स से लगाए हैं तो सिक्स हम ऐड करेंगे, तो सिक्स ऐड करेंगे तो हमको यहाँ पे क्या मिल जाएगा ट्वेल्व मिल जाएगा। क्लियर। चलिए अभी हमको क्या करना पड़ेगा ना, यहाँ पे एक, एक नंबर रखना है जिसको हम मल्टीप्लाई करेंगे उसी से, तो हमको क्या मिलना चाहिए थ्री हंड्रेड एंड सिक्स या फिर इससे छोटा मिलना चाहिए। तो आप यहाँ ध्यान दीजिए, अगर हम यहाँ पे थ्री रख देते हैं तो हमको ज़्यादा बड़ा नंबर मिल जाता। आइए हम चेक कर लेते हैं। मान लीजिए कि यहाँ पे हमने थ्री को पुट कर लिया, थ्री को पुट किया, तो थ्री को पुट करेंगे तो थ्री से हमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स एंड थ्री वन जा थ्री। ये देखिए थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी वन आ गया, लेकिन यहाँ पे थ्री हंड्रेड एंड सिक्स है, इसका मतलब यहाँ पे हम थ्री पुट नहीं कर सकते, तो हमको क्या पुट करना पड़ेगा, हम टू पुट कर लेते हैं। चलिए टू पुट कर लिए, तो टू से हम मल्टीप्लाई करेंगे। अब देखिए ये हमारे पास वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी टू बन चुका है, ये हमारे पास क्या बन चुका है वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी टू। अब हम इसको टू से मल्टीप्लाई करते हैं, देखते हैं क्या मिलता है। तो ये फोर, ये फोर और ये two, two hundred and forty four. तो हमारा ये टू से यहाँ पे चल गया, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे टू, और ये हो गया हमारे पास two hundred and forty four. Okay, यहाँ पे हम माइनस कर लेते हैं, माइनस कर लेते हैं तो हमको क्या मिलेगा यहाँ पे टू, और यहाँ पे टेन माइनस तो होगा नहीं, कैरी कर लेते हैं, तो ten minus four that is six, यहाँ पे बच गया two, two minus two zero, उसको लिखने की आवश्यकता नहीं है। अब हम क्या करेंगे ना, ये दोनों पेयर को एक साथ नीचे ले आएंगे, टू भी आएगा और फाइव भी आएगा। हमने लास्ट में क्या चीज़ से लगाया था, टू से लगाया था, तो टू को हम यहाँ पे ऐड करेंगे। ओके, ये ध्यान रखिएगा, जब टू को ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे two plus two that is four, और ये हमारे पास टू रहेगा और ये हमारे पास वन रहेगा, तो वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी फोर हमको मिल गया है। ओके, अब हम क्या करेंगे, एक नंबर यहाँ पे हम पुट करेंगे। क्लियर, वो नंबर ऐसा होगा ताकि उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आना चाहिए, six thousand two hundred twenty five के बराबर या तो उससे छोटा आना चाहिए। ओके, चलिए हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं।
तो यहाँ पे हमारे पास ट्रिक क्या है ना, चूँकि लास्ट में फाइव है तो जब भी लास्ट में फाइव है तो हम लोग फाइव से प्रयास कर लेंगे। किससे प्रयास करेंगे? फाइव से प्रयास करेंगे। तो आइए हम प्रयास कर लेते हैं। हमारे पास है टू वन टू फोर और हमने यहाँ पे लगा दिया फाइव। ओके, तो चूँकि फाइव से फाइव रख दिए तो फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो फाइव से मल्टीप्लाई करके देखते हैं क्या आता है। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव फोर जा twenty plus two that is twenty two, and five two जा ten plus two that is twelve, and five one जा five plus one that is six. तो ये हमको मिल गया six thousand two hundred and twenty five. इसका मतलब मेरा काम हो गया। हम यहाँ पे फाइव रख दिए तो फाइव से हमको यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ गया और ये हमको मिल जाता है six thousand two hundred and twenty five. Okay, यहाँ पे हम माइनस करेंगे तो हमको मिल जाएगा जीरो। तो इसका मतलब हो गया कि जो हमारा रूट, रूट स्क्वायर रूट आता है किसका, three nine zero six two five, इसका जो स्क्वायर रूट आता है वो हमारा क्या आ गया, ये क्वोशेंट सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो हमारा आंसर हो गया सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। ओके, इस तरह से हम सॉल्व करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर को हम ट्राई कर लेते हैं। तो हमारे पास है क्वेश्चन नंबर फोर पे आ, ये है one zero eight two four one. Okay, तो हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं one zero eight two four one. ठीक है, नोट कर लिए। अब हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक सबसे पहले तो एक लाइन लेना पड़ेगा। ओके, मैं एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। ओके, चलिए अभी हमको अब क्या करना है, यहाँ पे पेयरिंग कर लेना है। तो पेयरिंग हम कर लेते हैं राइट साइड से। ओके, पेयरिंग राइट साइड से होगा, आप ध्यान रखिएगा। अभी हमारे पास क्या है, ये आ गया टेन। एक ऐसा नंबर चूज कीजिए जिसका स्क्वायर टेन के बराबर या टेन से छोटा हो, तो ये ऑब्वियस है थ्री होगा। ओके, तो आप थ्री से यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या क्या मिलेगा, नाइन। चलिए आप नाइन को यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर लीजिए तो आपको यहाँ पे वन मिल जाएगा। अभी आपका जो दोनों पेयर है वो दोनों के दोनों नीचे आ जाएंगे, यानी एटी टू। आपने थ्री से यहाँ पे लगाया तो थ्री यहाँ पे आप ऐड करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पे सिक्स। अब आपको एक ऐसा नंबर यहाँ पे पुट करना है जिसका, जिसको मल्टीप्लाई करने के बाद ये वन हंड्रेड एंड एटी टू से छोटा आए या इसके बराबर आ जाए। ओके, तो चलिए हम लोग यहाँ पे टू पुट कर लेते हैं। ओके, चूँकि थ्री पुट करेंगे तो ज़्यादा बड़ा आ जाएगा, तो टू पुट के तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे, तो टू से हम मल्टीप्लाई करेंगे, ये देखिए हम टू पुट किए तो टू से ही मल्टीप्लाई करेंगे, तो टू टू जा फोर एंड ये हो गया हमारा सिक्स टू जा ट्वेल्व। अगर थ्री पुट करते तो ज़्यादा बड़ा आ जाता है। ओके, तो हमारे पास आ जाता है वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। हम इसको माइनस करते हैं तो हमको क्या मिलेगा, Twelve minus four, twelve minus four that is eight, okay. और यहाँ पे seven minus two that is five, और ये हमारे पास वन यहाँ पे कैंसिल हो जाता है, उसको लिखने का आवश्यकता नहीं है। अब हम क्या करेंगे ना, फोर्टी वन को डायरेक्ट ले आएंगे, ये फोर वन है, ये हम डायरेक्ट यहाँ पे नीचे ले आए, ओके, ये हमारा नीचे आ रहा है, ठीक है। अब हमने किससे लगाया था लास्ट टाइम, टू से, तो हम यहाँ पे टू ऐड कर लेंगे, तो टू प्लस टू हमको यहाँ पे क्या देगा, फोर, और ये हमारे पास क्या है, सिक्स। चलिए अब हमारा टारगेट क्या है, एक ऐसा नंबर चूज करना है जिससे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको क्या आना चाहिए, फाइव एट फोर वन आना चाहिए। तो जब भी हमारा लास्ट में वन हो तो हम या तो वन से करेंगे या तो नाइन से करेंगे, ये हमारा ट्रिक है, ओके, आप लर्न करेंगे। जब भी हमारा लास्ट में वन हो तो हम लोग वन से करेंगे या तो फिर किससे करेंगे, हम लोग नाइन से करेंगे। तो वन से करेंगे तो, तो बहुत छोटा हो जाएगा, तो हम चलिए नाइन से करके देख लेते हैं। तो ये हमारे पास है सिक्स फोर नाइन, हम इसको मल्टीप्लाई कर लिए नाइन से तो क्या मिलेगा, तो नाइन वन जा नाइन नाइन जा eighty one, carry over eight, nine four जा thirty six plus eight that is forty four, nine six जा fifty four plus eight four equal to क्या हो गया ना, फिफ्टी एट। तो फाइव एट फोर वन आ गया, तो हमारा काम हो गया। हम यहाँ पे नाइन पुट कर लेते हैं और ये हमारे पास आ जाता है फाइव एट फोर वन। हम इसको माइनस करते हैं तो जीरो, तो अब हमको आगे काम नहीं करना है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे देयरफॉर स्क्वायर रूट किसका, one zero eight two four one, ये हमारे पास आ जाता है three hundred and twenty nine, okay. इस तरह से हम बड़े ही आसानी से सॉल्व कर लेते हैं। चलिए और भी क्वेश्चंस को ट्राई करते हैं। तो वही पहला काम पेयरिंग, ओके, कर लिए, और इसके बाद आपको यहाँ पे जो पेयरिंग में आ गया है थर्टी सिक्स, तो एक नंबर चूज कीजिए जिसका स्क्वायर थर्टी सिक्स के बराबर या तो उससे छोटा हो। तो यहाँ पे सिक्स आ रहा है और सिक्स का स्क्वायर किए तो थर्टी सिक्स मिल गया, थर्टी सिक्स नोट किए, यहाँ पे माइनस किए तो जीरो। अभी हम दोनों को नीचे ले आते हैं, थ्री और ये सिक्स, ओके, दोनों को नीचे ले आए, ओके। तो अभी हम यहाँ पे सिक्स से लगाए थे तो सिक्स इसमें ऐड कर लिए, तो सिक्स ऐड किए तो हमको क्या मिल गया यहाँ पर, यहाँ पर हमको मिल गया ट्वेल्व, ओके। अब हमारा काम क्या है, एक ऐसा नंबर को पुट करना है जिसको उसी से मल्टीप्लाई करने पर ये हमारा थर्टी सिक्स के बराबर आ जाए। तो मान के चलते हैं कि अभी हम यहाँ पे क्या पुट कर लेते हैं, वन को पुट कर लेते हैं, ओके। तो वन से तो छोटा हम पुट कर नहीं सकते, तो वन से हम अगर मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो हमको क्या मिलता है, ये हमको मिलता है two one two zero, two one hundred and twenty one, okay, one hundred and twenty one. तो ये हमारे पास क्या है, थर्टी सिक्स है केवल, इसका मतलब वन से तो मेरा होगा नहीं, ओके। तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे ना, यहाँ पर जीरो का यूज कर लेंगे, ठीक है।
तो हम यहाँ पे क्या करते हैं ना, जीरो का इस्तेमाल कर लेते हैं। तो जीरो से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा जीरो ही आएगा। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, माइनस करने पर थर्टी सिक्स आ जाएगा। क्लियर। अब हमारे पास ये जो अगला पेयर है वो यहाँ पे नीचे आ जाएगा। ये जो पेयर है ना, ये हमारा यहाँ पे नीचे आ गया। ओके, चलिए अब हमने लास्ट टाइम किससे लगाया, जीरो से, तो जीरो हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं तो वन टू जीरो हमको मिल जाएगा। अब हमारा टारगेट क्या है, एक ऐसा नंबर लेना है जिसको मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास क्या आ जाए, थ्री सिक्स जीरो नाइन। तो हमारे पास है वन टू जीरो, हम यहाँ पे थ्री लेके देखते हैं कि क्या होता है। ओके, थ्री क्यों, क्योंकि थ्री थ्री जा नाइन हो रहा है, इसलिए जब थ्री से हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमको क्या मिलेगा, थ्री थ्री जा नाइन और ये जीरो और ये सिक्स और ये थ्री। ओके, तो इसका मतलब मेरा काम हो गया। तो हम यहाँ पे क्या पुट कर लिए, हम यहाँ पे थ्री पुट कर लिए। थ्री पुट कर लिए तो यहाँ पे हम थ्री रखेंगे और ये हमारा हो जाता है थ्री सिक्स जीरो नाइन, माइनस करने पर जीरो। ओके, तो इसका मतलब हमारे पास क्या आ गया आंसर, हम यहाँ पे लिखेंगे आ, ये therefore square root, square root किसका, three six three six zero nine is equal to ये आ गया सिक्स जीरो थ्री। ओके, जो हमारा क्वोशेंट आता है वही हमारा आंसर होता है, आप इसको ध्यान रखेंगे। चलिए और प्रैक्टिस कर ले। तो यहाँ पे फिर से हम लोग को पेयरिंग करना पड़ेगा। ओके, अब देखिए हमारे पास पेयरिंग करने के बाद पहला पेयर क्या आता है, ट्वेल्व। तो एक ऐसा नंबर चूज कीजिए जिसका स्क्वायर ट्वेल्व से छोटा हो या उसके बराबर हो, तो ये नंबर हमारे पास आता है थ्री। ओके, तो थ्री से हम मल्टीप्लाई किए थ्री से तो हमको क्या मिल गया, नाइन। यहाँ पे हम माइनस कर लिए, हमको क्या मिल गया, थ्री। ओके, ये दोनों ही पेयर हमारे नीचे आ जाएंगे। तो अभी हमने थ्री से लगाया तो थ्री हम ऐड कर लेंगे। थ्री थ्री जा क्या हो जाएगा, थ्री और थ्री को ऐड करने पर सिक्स मिल जाएगा। आप एक ऐसा नंबर यहाँ पे चूज कीजिए जिसको मल्टीप्लाई करने पर थ्री जीरो फोर आ जाए या उससे कम आ जाए। ओके, तो आइए हम यहाँ पे कुछ नंबर को ट्राई कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ट्राई कर लेते हैं फाइव से। ओके, तो अगर हम फाइव से मल्टीप्लाई करें तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी प्लस टू, ये हो गया क्या हमारे पास थर्टी टू। तो थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव आ रहा है, लेकिन यहाँ पे थ्री हंड्रेड एंड फोर है, तो इसका मतलब फाइव से नहीं होगा, हमारा फोर से करना पड़ेगा। तो चलिए हम फोर से कर लेते हैं। तो फोर से कर लिए तो क्या मिला, फोर फोर जा फोर फोर जा हमको यहाँ पे मिल जाता है सिक्सटीन। ओके, और फोर सिक्स जा क्या मिल गया हमको, फोर सिक्स जा हमको मिल गया twenty four plus one that is twenty five. आप यहाँ पे करके देख सकते हैं। ओके, कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से कर लीजिए, गलती नहीं होनी चाहिए। तो सिक्स सिक्स फोर फोर जा सिक्सटीन और ये हमारे पास सिक्सटी फोर, ये टू फिफ्टी सिक्स आ गया है। अब आप क्या कीजिए, माइनस कर लीजिए, यहाँ भी माइनस साइन रखिए।
और यहाँ पे माइनस करने पे आपको क्या मिल जाता है, तो ये तो माइनस होगा नहीं, तो आप कैरी किए तो फोर्टीन, फोर्टीन माइनस सिक्स तो आपको एट मिलेगा। यहाँ पे nine, nine minus five that is four, और यहाँ पे आपने, अ, बोरो किया था, सॉरी बोरो किया था, तो बोरो यहाँ पे क्या बच गया आपका टू माइनस टू जीरो, उसको लिखने की आवश्यकता नहीं है। अब ये अगला पेयर जो है आपका नीचे आ जाएगा, ये आपका यहाँ पे जीरो नाइन आ गया। आपने लास्ट टाइम फोर से लगाया था, फोर आप ऐड कर लीजिए, फोर प्लस फोर क्या हो गया एट, और ये सिक्स। यहाँ पे आपको एक ऐसा नंबर रखना है जिसको मल्टीप्लाई करने पर क्या आना चाहिए, सेम। तो जब भी हमारे पास लास्ट में नाइन हो तो हम किससे ट्राई करते हैं, या तो हम थ्री से ट्राई करते हैं या तो हम सेवन से ट्राई करते हैं। ओके, ये अपना कीवर्ड है, आप इसको लर्न करेंगे। तो अभी हम सेवन से ट्राई कर लेते हैं, तो हमारे पास सिक्स एट और ये सेवन हो जाएगा। अब हम सेवन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो सेवन सेवन जा क्या हो गया फोर्टी नाइन। ओके, सेवन एट जा क्या होता है ना फिफ्टी सिक्स प्लस फोर, ये हमारे पास हो गया सिक्सटी, कैरी ओवर सिक्स, और ये हमारा सिक्स, फोर्टी टू, और यहाँ पे सिक्स जो कैरी हुआ था ये हमारा फोर्टी एट। तो इसका मतलब हमारे पास क्या हुआ ना, ये सेवन से कट कैंसिल आउट हो जाएगा। तो आप यहाँ सेवन पुट कर लीजिए और ये आपका आ जाता है फोर एट जीरो नाइन। आपने माइनस किया जीरो, देयरफॉर आपका आंसर क्या हो गया, जो स्क्वायर रूट है one two zero four nine zero, ये आ गया थ्री फोर सेवन। ओके, ये हमारा आंसर क्लियर। तो पहला काम पेयरिंग का, तो पेयरिंग, अ, राइट साइड से। ओके, तो यहाँ पे पेयरिंग करने पर हमको लास्ट में वन बच गया है, ठीक है। तो ये हमारे पास जो वन बच गया है रहने दीजिए, कोई बात नहीं, हम यहाँ पे इधर से ले लेते हैं। तो हमारा पास जो वन बच गया है, हम अभी क्या करेंगे ना, आ, एक ऐसा नंबर चूज करेंगे जिसका स्क्वायर वन के बराबर या तो फिर वन से छोटा। तो यहाँ पे वन ही लेना पड़ेगा ऑब्वियस है, तो वन इंटू वन हमको वन मिलेगा और यहाँ पे माइनस करने से ये जीरो, तो यहाँ पे हमको ये अगला पेयर जो है फोर्टी सेवन वो नीचे आ गया। चूँकि हमने वन से लगाया था, वन ऐड कर लिए, तो वन ऐड कर लिया तो हमको यहाँ पे टू मिल गया। ओके, अब एक ऐसा नंबर लेना है जिसको मल्टीप्लाई करने पर फोर्टी सेवन से छोटा या फोर्टी सेवन के बराबर, तो ऑब्वियस है कि यहाँ पे टू लेना पड़ेगा। ओके, जब टू हम लेते हैं तो ट्वेंटी टू को हम किससे मल्टीप्लाई कर लेंगे, टू से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो फोर्टी फोर मिल जाएगा। तो हमको यहाँ पे मिल गया है फोर्टी फोर, हमने यहाँ पे माइनस कर लिया, हमको यहाँ पे मिल गया थ्री। ओके, अभी हमारा अगला पेयर जो है वो वापस आ जाएगा, ये नीचे आ जाएगा, वन थ्री हमारा नीचे आ गया। आ, लास्ट टाइम टू से लगाए तो टू ऐड कर लीजिए, तो ये फोर और ये हमारे पास यहाँ पे टू।
क्लियर। अभी हमारे पास टारगेट क्या है, एक ऐसा नंबर रखना है जिसको मल्टीप्लाई करने पर 313 के बराबर या उससे कम। तो ऑब्वियस है अगर आप यहाँ पे रख लेते हैं 2 तो आपको 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा 484। तो ये ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो आपको 1 रखना पड़ेगा। तो 1 रखेंगे तो आप 1 से मल्टीप्लाई कर लिए, तो 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो नो चेंज, यही रह जाएगा आपका। ओके, आप माइनस कर लीजिए तो यहाँ पे आपको 2 मिलेगा। यहाँ से आप बोरो कीजिए तो 11 माइनस 4 दैट इज़ आपको मिल जाता है 7, और यहाँ पे 2 माइनस 2 ये आपको 0, लिखने की आवश्यकता नहीं है। अगला पेयर ले लीजिए 69, आप यहाँ पे पुट कर लीजिए। अभी आपने लास्ट टाइम किससे लगाया था, 1 से, तो 1 ऐड कर लीजिए तो आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, 1 प्लस 1 दैट इज़ 2, और ये 4 और ये आपका 2। अभी आपको क्या करना पड़ेगा, ऐसा नंबर लेना पड़ेगा जिससे आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको 7269 आना चाहिए। तो हम यहाँ पे ट्राई कर लेते हैं, जब भी 9 होता है तो हम लोग हम लोग ट्राई करते हैं किससे, या तो 7 से या तो 3 से। तो यहाँ पे 2 4 2 है, हम अभी 3 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो 3 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो हमको क्या मिलेगा, 3 3 जा 9, 3 2 जा 6, 3 4 जा 12, 3 2 जा 6 प्लस 1 7, ये हमारा आ जाता है। तो हम यहाँ पे 3 से लगा लिए, तो यहाँ पे हम क्या पुट करेंगे, 3 पुट करेंगे और ये हमारे आ गया 7269, हमने माइनस कर लिया 0, तो हमारा आंसर क्या आ गया, देयरफॉर हम लिखेंगे square root 1471369 equal to, ये हमारे पास जो कोशिएंट आ गया है 1213, है ना, 1213, ये हमारा आंसर हो गया। ओके, तो बड़े ही आसानी से इसको हम सॉल्व कर लिए। चलिए एक और लास्ट है उसको भी देख लेते हैं। तो सबसे पहला काम पेयरिंग का, तो पेयरिंग हम लोग राइट साइड से करेंगे। यहाँ पे 5 अपना बच गया है तो पहले हम 5 के साथ डिवीजन ले लेते हैं। ओके, तो चलिए अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक ऐसा नंबर चूज करेंगे जिसका स्क्वायर 5 से छोटा हो, तो ऑब्वियस है कि 2 होगा, तो 2 2 जा क्या हो गया ना 4। आप यहाँ पे माइनस कीजिए आपको 1 मिल जाएगा। तो 1 मिलने के बाद आपको यहाँ पे अगला जो पेयर है 7 1 वो आपका नीचे आ जाएगा। चूँकि 2 से लगाए तो 2 यहाँ पे ऐड करेंगे तो आपका 4 हो जाएगा। अब आप ऐसा नंबर चूज कीजिए जिससे मल्टीप्लाई करने पर आपका 171 से ज़्यादा नहीं आए बल्कि उससे कम आए। तो हम यहाँ पे ट्राई कर लेते हैं पहले 4 से, तो 4 से ट्राई करेंगे तो 4 4 जा 16 और 4 4 जा 16 प्लस 1 17, तो 176 आ जाता है। तो हमारा 4 नहीं होगा, इसका मतलब 3 होगा। तो 3 से मल्टीप्लाई कर लिए। ओके, तो आप देखिए हम 3 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो हमको क्या मिलता है, 3 3 जा 9 और 4 3 जा 12 यानी 129। तो हमको यहाँ पे मिल गया 129। ओके, चलिए अब हम यहाँ पे माइनस कर लेते हैं। तो तो 11 माइनस वन यहाँ पे बोरो करना पड़ेगा, तो 11 माइनस वन हमको क्या मिल जाता है, यहाँ पे मिल जाता है 2, और ये हमारे पास हो गया six minus two that is four, one minus one zero. अगला पेयर हमारे पास नीचे आ जाएगा, ये हमारे पास है 21। हमने यहाँ लास्ट टाइम किससे लगाया था, लास्ट टाइम हमने यहाँ पे 3 से लगाया, तो 3 हम कर लेंगे ऐड, ओके, और ये हमारे पास हो जाएगा 6 और ये हो गया 46। अब हमको क्या करना पड़ेगा ना, यहाँ पे एक ऐसा नंबर चूज करना पड़ेगा जिससे मल्टीप्लाई करने पर हमको कितना आ जाए, आ, 4 2 2 1 के बराबर या उससे कम आ जाए। तो जब भी हमारे पास 1 रहता है तो हम लोग 1 से ट्राई करते हैं या तो फिर 9 से ट्राई करते हैं। तो इस केस में हम लोग 9 से ट्राई कर लेते हैं, ओके। चलिए 9 से ट्राई कर लेते हैं। तो हम यहाँ हमारे पास हो गया 4 6 9 और इसको हमने मल्टीप्लाई करा 9 से, ओके। तो 9 से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो 9 9 जाए 81, 9 6 जाए कितना हो गया 54 प्लस 8, ये हमारे पास आ गया 62, कैरी ओवर 2, 9 4 जा 36 प्लस 2 दैट, uh, कितना था 6 ना, तो 9 4 जा 36 प्लस 6 दैट इज 42। तो ये हमारा हो गया, 9 से हमारा काम हो जाता है। तो 9 हमने यहाँ पे लगा दिया है तो हमको मिल गया 4 2 2 1, हम माइनस कर लिए तो 0, तो देयरफॉर हम लिखेंगे square root 5 7 1 2 1 equal to हमारा क्वोशेंट क्या आ गया 2 3 9, तो हमारे पास ये आ गया 2 3 9, ओके। तो हमारा ये कंप्लीट हो जाता है। तो इस तरह से वर्कशीट 4 के क्वेश्चन नंबर 1 के सारे क्वेश्चंस को हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व कर लिया है। So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.